पूरा वीडियो लेकिन उससे पहले आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूलियेगा दोस्तों इनसान अपने आगाज नहीं बलके अंजाम से पहचाना जाता है और सुरिक मारियादों ने इसका एक्जामपल सेट कर दिया है जी हाँ जब पिछली बार ऑस्टलियाई टीम भारत आई थी तब सुरिक मारियादों ने उनके सामने वेहदी वेवास अंदाज में बले बाजी की थी और तीन मुकाबलों में केवल जीरो रन ही बनाए थे सब ने सुरिया की जमकर आलोचना की थी सब उन्हें टीम से बाहर करने की मांग भी कर रहे थे लेकिन दोस्तों सारे आलोचनाओं को दरकिनार करते वे सुरिक मारियादों ने ऑस्टलिया के खिलाप ऐसा बदला लिया है जिसे लोग कभी भूल भी नहीं पाएंगे आपको बता दे और्शलिया की खिलाप पहले मुकाबले में लाजवाब बल्लेबाजी करते वे उन्होंने टीम इडिया को जीत दिलाई और हाप सेंशुरी भी जड़ी उन्होंने यही दमदार बल्लेबाजी दूसरे मुकाबले में भी बरकरार रखी और इस मुकाबले में तो उनका खतरनाक अंदाज और भी खतरनाक था जी हां वो जब बल्लेबाजी करने आये तब सुरुवास से ही खतरनाक वूड में लग रहे थे और कैमरन ग्रिन को आड़े हाथो लेती वे उन्होंने उनकी चार गेंदों पर चार छक्के लगाकर संसनी मचा दी युगरास सिंग भी डर गए होंगे कि कहीं सुरी कुमार यादो उनका ना रिकॉर्ड तोर दे दोस्तों आपको बता दे सुरिया ने केवल 37 गेदों में 72 रन ठोक डाले उन्होंने अपनी पारी में 6 चौके और 6 खतरनाक छक्के लगाए सुरी कुमार यादो की तापट तोड़ बल्लेबाजी की दमपरी टीम इंडिया ने उस्टलिया के सामने 400 रनों का एक विसाल स्कोर खड़ा किया आपको बता दे इस तबाही वाली बल्लेबाजी करने के बाद सुरी कुमार यादो ने भयान देते हुए कहा अच्छी पाली खेल कर अच्छा महसूस कर रहा हूँ एक टीम के रूप में संतूष्ट हूँ हमारे पास सही समय पर लए है यह इस्तिती पे निर्भर करता है कि कुछ आत्मविस्वास जरूरी है मैं बाद में इसे कवर कर सकता हूँ ह् और यह आत्मविस्वास इसलिए है क्योंकि मैं इस समय स्कोर कर रहा हूँ कैमरन ग्रिन के साथ मैंने खेला है और उनकी गेंदो को मैं अच्छे तरीके से पहचानता हूँ कि वो कब और कहा गेंदबाजी करने बाले हैं बस फिर क्या था मैंने उसका फायदा उठाया और जड़ दिया चार छक्का रोहिद भाई और केल दोनों ही अच्छे कप्तान हैं दोनों की कप्ताने में खेलने में मज़ा आता है किसी भी पीच पर 400 का स्कोर बड़ा ही मुश्किल होने वाला था और गेंदबाजो ने आकर अपना काम अच्छे तरीके से किया मुझे लगता है कि मैदान के नीचे ग्रिन के खिलाफ लगाया गया च्छका मेरे लिए वाकई में खास था तो दोस्तों आप सुरकमार यादो कि इस खतरनाक बल्ले भाजी को दस में से कितने नमबर देने वाले हैं आप हमें अपनी राय नीचे दिये गए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताईएगा और ऐसी ही सांदार खबरों के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलिएगा धन्यवाद